बादली निवासी मोहनवीर की हत्या की वारदात के मामले में चार आरोपी गिरफ्तार, न्यायिक हिरासत में भेजा गया। बादली के लाडपुर मोड़ पर 10 दिसंबर की शाम हुई बादली निवासी एक व्यक्ति की हत्या के मामले में कार्रवाई करते हुए बादली पुलिस ने चार आरोपियों को गिरफ्तार करने में कामयाबी हासिल की है। गिरफ्तार किए गए आरोपियों ने अपने अन्य साथियों के साथ मिलकर आपसी विवाद की रंजिश को लेकर बादली निवासी एक व्यक्ति की गोलियां मारकर हत्या करने की वारदात को अंजाम दिया था। मामले की जानकारी देते हुए बादली थाना प्रभारी बाबूलाल ने बताया कि आरोपियों को गुप्त सूचना के आधार पर गिरफ्तार किया गया। बादली निवासी मोहनवीर की हत्या के मामले में पुलिस ने कार्रवाई को अंजाम दिया। मृतक के पिता सुरेंद्र पाल ने पुलिस को शिकायत दी थी, जिसके आधार पर कार्रवाई करते हुए आरोपियों के खिलाफ हत्या का मामला दर्ज किया गया था। उन्होंने बताया कि मामले में कार्रवाई करते हुए चार आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है। आरोपियों की पहचान रामवीर, वीरेंद्र, रवि तीनों निवासी लाडपुर तथा दीपक निवासी खेड़ीजट के तौर पर की गई है। आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए उन्हें अदालत में पेश किया गया, जहां से दो आरोपियों रामवीर तथा वीरेंद्र को पूछताछ के लिए तीन दिन व दो आरोपियों दीपक व रवि को दो दिन के पुलिस रिमांड पर लिया गया। चारों आरोपियों की निशानदेही पर वारदात में इस्तेमाल की गई दो स्विफ्ट डिजायर गाड़ियां, तीन मोटरसाइकिलें, पांच देसी पिस्तौल तथा सत्ताईस जिंदा कारतूस बरामद किए गए। पुलिस रिमांड में पूछताछ के बाद आरोपियों को आज फिर से अदालत में पेश किया गया, जहां से चारों आरोपियों को न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया।